हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम कक्षा तीन के विषय सामाजिक अध्ययन के सप्ताह तीस की worksheet को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस worksheet का टॉपिक है पार्ट छः, दिल्ली में यात्रा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन है, नीचे दिए गए वाहनों के दो दो उदाहरण लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको दिए गए वाहनों के दो दो उदाहरण लिखने हैं। It means vehicles के नाम लिखने हैं। तो फर्स्ट है दो पहिए वाले वाहन। तो बच्चों कौन कौन से हैं? जैसे कि साइकिल, मोटरसाइकिल। तीन पहिए वाले वाहन हैं रिक्शा, ऑटो रिक्शा। चार पहिए वाले वाहन हैं कार, बस। चार पहिए से अधिक वाले वाहन हैं ट्रक और रेलगाड़ी। अब बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन है, दिल्ली में पुराने समय में लोग एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाते थे? तो बच्चों आंसर है, दिल्ली में पुराने समय में लोग एक जगह से दूसरी जगह पैदल, तांगा, बैलगाड़ी, पालकी, घोड़ा व हाथी से जाते थे। अब नेक्स्ट है बच्चों, रिंग रेलवे क्या है? इसके बारे में तीन वाक्य लिखिए। तो बच्चों आंसर है, रिंग रेलवे पूरी दिल्ली में घूमते हुए गोल घेरा जैसे बनाती है, इसलिए इसका नाम रिंग रेलवे पड़ गया है। पूरी दिल्ली में कई छोटे छोटे स्टेशन हैं जहां पर रेलगाड़ियां रुकती हैं। अधिकतर लोगों को रिंग रेलवे का पता नहीं है। अब बच्चे यहाँ पर प्रश्न है, आपने बस, रेलगाड़ी या मेट्रो की यात्रा की होगी, किसी एक वाहन की यात्रा के बारे में तीन वाक्य लिखिए। तो बच्चों आंसर है, मैंने मेट्रो की यात्रा की है। तो बच्चों आपने जिस वाहन की यात्रा की है आप उसका नाम लिखेंगे। जो बिजली से चलती है। यह रेलगाड़ी दिल्ली वालों का मनपसंद साधन है। यह धरती के नीचे सुरंगों में भी चलती है। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.